Good evening everybody, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime teams में। एक बार फिर the Ford trophy का एक और मैच हम कवर करेंगे। मज़ा आ रहा है फोर्ड ट्रॉफी कवर करने में। अभी तक दो मैचेस कवर किए हैं और दोनों में अल्ट्रा क्लीन स्वीप रिजल्ट्स रहे हैं। ठीक है, अगर आप इस चैनल पे हो तो आपको पता होगा, इनकेस आप नहीं हो तो आप चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन प्रेस कर सकते हो ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। साथ में फाइनल टीम्स के लिए कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, लिंक पर टैप करके आप पहुंच सकते हो हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे, जहाँ पे आपको कुछ इस तरीके की टीम्स देखने को मिल रही हैं the Ford trophy में। और सिर्फ फोर्ड ट्रॉफी नहीं, अबू धाबी टी टेन जो चल रहा है उसमें भी हम कमाल कर ही रहे हैं। ठीक है, आ, कल दो मैचेस खेले थे, तीसरे मैच में आ, जो है टीम्स तो मेरे को देनी थी, लेकिन वही है, इसमें लाइनअप्स का इशू होता है, थोड़ी लेट आती है कभी तो फिर टीम्स निकल नहीं पाती है टाइम से, है ना। और जब टीम नहीं बन पाती है गिवन डेडलाइन में तो मैं हर कुछ बना के तो दे नहीं सकता हूँ, तो फिर वो मैच हम स्किप कर देते हैं। ठीक है, क्योंकि जब मन की टीम बनेगी तभी खेलोगे, पैसा इन्वेस्ट करोगे तभी आपके लिए फ़ायदा है। बाकी बाकी अगर आपको लो कंपटीशन ऐप्स पे खेलना है तो इलेवन चैलेंजेस ऐप, जहाँ पे मैं खेल के जीतना हूँ, आप खेल सकते हो। इस ऐप का लिंक भी आपको कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम पे आओगे वहाँ मिल जाएगा। पाँच में से चार कॉन्टेस्ट मैं अपने जो सेकंड मैच था अबू धाबी का उसमें जीता था, ठीक है, और जो पहला मैच था अबू धाबी टी टेन का उसमें भी मैं पाँच में से ऑलमोस्ट चार कॉन्टेस्ट जीता था। और कंपटीशन कितना कम है आपको पॉइंट्स डिफरेंस है यहाँ पे पता चल जाएगा। ठीक है, ये चीज़ें हैं। आ, बाकी जो भी है आप टेलीग्राम पे आओगे तो आपको अपडेट होता रहेगा। मैं वापस आता हूँ मैच की तरफ। तो मैच नंबर फोर है, ये रीशेड्यूल्ड है। अतिरिक्त बारिश के चलते इस मैच को रीशेड्यूल कर दिया गया था। एक दिसंबर यानी कि रात को साढ़े तीन बजे ओटागो वर्सेस ऑकलैंड होंगी आमने सामने कोबम ओवल वेंगराई के इस स्टेडियम में। वेदर की बात करूँ तो क्लियर है, ये क्लियर वेदर है, मतलब हम अपनी नींद ख़राब करके उठ के फाइनल टीम दे के मैच खेलना अफोर्ड कर सकते हैं। ठीक, अब वेन्यू की अगर मैं बात करूँ, कोबम ओवल वेंगराई, दो दो यहाँ पे ओडीआई मैचेस हुए हैं। एक बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने मैच जीता है, एक बार चेस करते हुए टीम ने जीता है। लेकिन जो हाईलाइट है इस ग्राउंड की वो ये है कि हाई स्कोरिंग मैचेस यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, एवरेज स्कोर ही जो यहाँ पे है बैटिंग करते हुए पहले वो है तीन सौ दस का, हाईएस्ट यहाँ पे न्यूजीलैंड ने बनाया है तीन सौ बहत्तर का, और जहाँ पे लोएस्ट बना है वो वेस्ट इंडीज़ ने बनाया है ढाई सौ, मतलब जो लोएस्ट स्कोर यहाँ पे बन सकता है वो है ढाई सौ, हाईएस्ट यहाँ पे तीन सौ बहत्तर न्यूजीलैंड बना चुकी है। मतलब आप मान के चलो एक हाई स्कोरिंग एनकाउंटर आपको देखने को मिल सकता है, खासकर जब टीम हो ऑकलैंड एसेस जैसे। इनकी बैटिंग आप उठा के देखो भाई, मार्क चैपमैन इनके पास हैं, ठीक है, ओपनिंग सेक्शन में, साथ में जॉर्ज वर्कर, दो सबसे एक्सपीरियंस न्यूजीलैंड डोमेस्टिक क्रिकेटर। उनके बाद जो यंग टैलेंट है मार्क चैपमैन आप देख लो, ठीक है। उसके बाद आप नीचे आओगे तो ओडोनिल ब्रदर्स, जिसमें रॉबर्ट ओडोनिल और विलियम ओडोनिल हैं। उनके बाद भी जो इनके पास पिंच हिटर्स हैं उसमें सीन सोलिया इनके पास है, बैन होन इनके पास है और दानरू फर्न्स इनके पास है। हाँ, बैटिंग तो भाई ऑकलैंड की अनमैचेबल है, बहुत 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 स्ट्रॉन्ग है, लेकिन दिक्कत आती है इनको बॉलिंग में, ठीक है। जो सीरियस इनके पास बॉलिंग ऑप्शंस है ना, उसमें बेन लिस्टर एक लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर, ठीक है, विलियम सोमरविल एक ऑफ स्पिनर, ठीक है, आदि अशोक ला, लास्ट सीजन जो सुपर स्मैश खेला था, स्टैंड आउट परफॉर्मेंस थे, बहुत अच्छी लेग स्पिन ये करा सकते हैं, तो ये तीन बॉलर्स तक तो ठीक है। लेकिन साइमन कीन, दानरू फर्न्स उतने थ्रेटनिंग बॉलर लगते नहीं है, सीन सोलिया को भी आप मिला लोगे तो तो बॉलिंग इनकी कहीं ना कहीं वीक है। जो इनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो है बैटिंग, और अगर ये पहले बैटिंग करते हैं तो मान के चलो 300 का आंकड़ा ऑकलैंड ज़रूर पार करने वाली है, ठीक है। तो ऑकलैंड की जो प्लेइंग इलेवन हो सकती है बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से, वो कुछ इस तरीके की रह सकती है कि मार्टिन गप्टिल और जॉर्ज वर्कर आपको ओपन करते हुए दिख जाएँ। जो टेस्ट क्रिकेट है या फिर काउंटी क्रिकेट जो न्यूजीलैंड में होता है उसमें वर्कर आपको नीचे बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं, लेकिन दिखते हैं, लेकिन ओडीआई और टी ट्वेंटी जब फोर्थ ट्रॉफी या फिर सुपर स्मैश आता है तो वर्कर ऊपर ही बैटिंग करते हैं, ठीक है। तो गप्टिल और वर्कर आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे, वन डाउन आपको मार्क चैपमैन, फिर विलियम ओडोनेल, रॉबर्ट ओडोनेल, तो टॉप पाँच तक ये बैटिंग है। उसके बाद जो इनके विकेट कीपर है बैन होन, वो आते हैं। फिर ऑलराउंडर्स चाले होते हैं इनके, सीन सोलिया, साइमन कीन और डानरू फर्न्स, ये तीन इनके ऑलराउंडर हैं। विलियम सोमरविल या फिर आदि अशोक दोनों में से कोई एक खेलेगा। अगर टीम को ऑफ स्पिनर की ज़रूरत है सोमरविल की तरफ जाएंगे, लेग स्पिनर की ज़रूरत है तो आदि अशोक की तरफ जाएंगे। सोमरविल को ले जाने का एडवांटेज ये होता है कि वो आपको बैटिंग भी अच्छी करके देते हैं, और फिर बेन लिस्टर इनके पास मीडियम पेसर है। अब देखो बॉलिंग के जो इनके पास विकल्प हैं, बेन लिस्टर एक left arm medium pacer, Solia, Keen और दानरू फर्न्स तीनों राइट आर्म मीडियम पेसर है, बैटिंग कर सकते हैं। स्पिन इनके पास एक ऑफ स्पिनर सोमरविल और लेग स्पिनर आदि अशोक है, ठीक है। पार्ट टाइम अगर इनको बॉलर चाहिए तो वर्कर ऑफ स्पिन डाल सकते हैं, विलियम ओडोनेल डाल सकते हैं और चैपमैन भी बॉलिंग करा सकते हैं, ठीक है। तो ये पार्ट टाइम बॉलिंग ऑप्शन है, लगता नहीं कि उनका ज़्यादा यूज़ किया जाएगा। हाँ, विल ओडोनेल ज़रूर थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है ऑकलैंड की तरफ से। अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आप देखोगे तो देखो भाई, बॉलिंग तो मुझे इनकी पसंद है नहीं, लेकिन क्योंकि इनकी बॉलिंग में भी एक दो ऐसे प्लेयर्स हैं जो बैटिंग कर सकते हैं, जैसे कि सीन सोलिया आपके हो गए, पूरे दस ओवर साथ में बैटिंग देंगे मिडिल ऑर्डर में, तो सोलिया आपके लिए अच्छे हो सकते हैं। बेन लिस्टर, हाँ बेन लिस्टर आपके लिए बॉलिंग से अच्छे हैं। आदि अशोक बहुत बड़ा रिस्क होगा लेने को, अगर आप चाहो तो ले सकते हो। पहले बैटिंग अगर ऑकलैंड कर लेती है, ठीक है, तीन सौ बना देती है, फिर आदि अशोक की चांदी हो जाएगी, अटैक करने जाएंगे इनको और आदि अशोक को विकेट्स मिल सकते हैं। तो ये तीन बॉलर्स हैं जिनकी तरफ मैं देख रहा हूँ। साइमन कीन रिसेंटली अच्छा करके आ रहे हैं, साठ रन एक दो विकेट, तीस चालीस रन एक दो विकेट ये लेते रहते हैं। सेम दानरू फर्न्स के साथ हैं, अच्छे पिंच हिटिंग करते हैं, आ, लेकिन बॉलिंग थोड़ी सी वीक है दोनों की ही अगर मैं बात कर लूँ, है ना। तो ये है बॉलिंग से सिनेरियो। बैटिंग से आप देखोगे तो गप्टिल हेड टू हेड में बहुत अच्छा करते हैं, मैं गप्टिल के साथ जाऊँगा।
मैं मार्क चैपमैन की तरफ जाऊंगा। मन है मेरा जॉर्ज वॉकर को भी लेने का, लेकिन फिर मैं यहाँ से ये दोनों ओडोनेल ब्रदर्स नहीं ले पाऊँगा। मेरा मन है कि मैं दोनों ओडोनेल लूँ, विलियम और रॉबर्ट दोनों, तीसरा मैं मार्क चैपमैन लूँ, चौथा मैं मार्टिन गप्टिल। ये चार बैटर्स तो मैं एटलीस्ट अपनी टीम में रखूँ, और जो दो बॉलर्स रहेंगे उनमें सीन सोली और बेन लिस्टर अभी मेरी लिस्ट को टॉप कर रहे हैं। अगर आ, मैं रिस्क लेता हूँ आदि अशोक के ऊपर तो वो मैं आपको एंड मिनट टेलीग्राम पे बताऊँगा, ठीक है। वहीं ओटागो की अगर बात करोगे तो पहला मैच ये खेल चुके हैं अपना, पहला मैच बहुत बुरी तरीके से हार के आ रहे हैं। सामने वाली टीम ने नौ विकेट से इन्हें मात दी थी। इनका स्क्वाड आप देख सकते हो। मैं सीधा आपको लेके चलता हूँ प्लेइंग इलेवन पे। तो प्लेइंग इलेवन की क्या हो रही है, देखो हैमिश रदरफोर्ड और ल्यू जॉनसन आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे। एक लौता प्लेयर जो एक्सपीरियंस भी है इनकी बैटिंग में, और साथ में देखोगे तो जो रन भी बनाता है कंटिन्यूसली वो हैमिश रदरफोर्ड है। डेल फिलिप ने हालांकि सुपर स्मैश में जो लास्ट सीजन था एक दो इनिंग अच्छी खेली थी, तो डेल फिलिप आपके लिए अच्छे हो सकते हैं। हैमिश रदरफोर्ड बैटिंग से। डीन फॉक्सक्रॉफ्ट की बहुत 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 सालों, बहुत तो नहीं है, दो सालों बाद वापसी हुई है आ, अपनी टीम में। आ, देखते हैं कि फॉक्सक्रॉफ्ट कैसा करते हैं। दो साल पहले जब मैंने देखता था सुपर स्मैश वगैरह में तो अच्छी हिटिंग कर सकते थे। तो फॉक्सक्रॉफ्ट आप अगर ग्रैंड लीग खेलो ज़रूर अपनी टीम में लेना। जॉश फिनी आपके पास सेफ चॉइस है। ऑलराउंडर में आपके पास हाँ माइकल रिपॉन एक अच्छी चॉइस है, ठीक है। बॉलिंग में आपके पास जेकब डफी अच्छी चॉइस है, मैथ्यू बेकन, माइकल रे, बॉलिंग इनकी अच्छी है लेकिन बैटिंग में इनकी दिक्कतें हैं। आ, तो जो दो बैटर्स अभी मैं लेने की कोशिश करूंगा इनकी तरफ से, सबसे पहले डेल फिलिप्स और दूसरे होंगे हैमिश रदरफोर्ड। ये दो बैटर्स जो हैं अभी मैं देख रहा हूँ। बाकी बॉलिंग देखोगे तो माइकल रिपॉन मेरी तीसरी चॉइस हो सकते हैं, चौथी चॉइस मेरी जेकब डफी, और जो पांचवी चॉइस है वो मैट बेकन या फिर माइकल रे। दोनों ही सेम ऑलमोस्ट प्लेयर्स हैं। रे की स्पीड बस बैकॉन से थोड़ी सी ज़्यादा है और बैकॉन थोड़ी बैटिंग कर सकते हैं, ये एक एडवांटेज है बैकॉन के साथ, ठीक है। जेक गिब्सन प्रॉपर बैटिंग कर सकते हैं और चार ओवर आपको बॉलिंग दे सकते हैं। तीन राइट आर्म मीडियम पेसर इनके, चार राइट आर्म मीडियम पेसर इनके पास हैं, एक स्पिनर इनके पास मौजूद है, ठीक है। जॉश फिनी भी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो फिनी को भी आप एज अ यूटिलिटी प्लेयर अपनी टीम में पिक कर सकते हो, ठीक है। तो यह है दोनों ही साइड उनकी प्लेइंग इलेवन। पिछले जो पांच हेड टू हेड मैचेस हुए इनके वनडे फॉर्मेट में, उसमें तीन जीती है ओटागो, दो जीती है ओटागो और तीन जीती है ऑकलैंड। जो 2022 इस साल मैच हुआ था फैब में, वो ऑकलैंड ने जीता था 96 रन से। इसमें मार्टिन गप्टिल ने भी 100 रन किए थे, जॉर्ज वॉकर ने भी 100 रन किए थे, ठीक है। तो ये है कुछ स्टैट्स हेड टू हेड के, अगर आपको ज़रूरत लगती है तो आप ले सकते हो। अभी जो मेरी टीम बनेगी वो मैं आपको ड्रीम इलेवन पे दिखा देता हूँ। मैच हालांकि मैं इलेवन चैलेंजेस ऐप पे खेलूँगा, इन्वेस्ट वहीं करूँगा, कॉम्पिटिशन कम है और एक्स्ट्रा रेड लाइन भी मिलती है, ठीक है। तो आपको जहाँ करना है आप कर सकते हो। अगर आपको मेरी तरह इलेवन चैलेंजेस ऐप पे करना है तो उस ऐप के लिंक आपको कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। आते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन की तरफ। तो मैक्स जो आपके पास एक लौती जो है चॉइस यहाँ पे आपको दिख रहे हैं जो लास्ट मैच खेले थे, लेकिन क्योंकि अभी तक ऑकलैंड का मैच हुआ नहीं है, है ना, तो यहाँ पे आपको बैन हॉर्न भी खेलते हुए दिखेंगे। आप मैक्स चू की तरफ चले जाओ या बैन हॉर्न की तरफ चले जाओ, आपकी मर्जी है। चू इसलिए क्योंकि चू की टीम के जो बैटर्स हैं वो बड़े ही चू हैं, है ना, वो आउट हो सकते हैं, तो मैक्स चू की बैटिंग आ सकती है। तो मैक्स चू हमारी टीम में रहेंगे। उसके बाद बैटिंग सेक्शन के तरफ आप चलोगे तो मार्टिन गप्टिल मेरी मस्ट पिक है, जॉर्ज वर्कर मेरी मस्ट पिक है और मार्क चैपमैन, ये तीन ऑकलैंड के बैटर्स मैं अभी के लिए ले रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन पे चलोगे तो जीपी आपको अभी खेलते हुए दिखेंगे नहीं, जीपी स्क्वाड में है नहीं। रोस्टर ब्राक भी आ, अभी तो स्क्वाड में है नहीं। सीन सोलिया, साइमन कीम, इन दोनों के बारे में आपको बता चुका। अभी के लिए माइकल रिपॉन मेरे पास हैं और सीन सोलिया मेरे पास हैं, ठीक है, ये दो ऑलराउंडर्स हैं। बॉलिंग सेक्शन की तरफ चलोगे तो काइल अवेलेबल है नहीं, लॉकी फर्ग्यूसन अभी अवेलेबल है नहीं, इस वजह से ऑकलैंड की बॉलिंग आपको वीक लग रही है। एक बार ये दोनों वापस आ जाए तो आपको बराबर इनकी जो है बॉलिंग देखने को मिल जाएगी। अभी के लिए बेन लिस्टर और आदि अशोक की तरफ मैं देख रहा हूँ। आदि अशोक तो यहाँ पे हैं, ठीक है, दानरू फर्न्स की तरफ आप जा सकते हो, मैं बेन लिस्टर की तरफ जा रहा हूँ, ठीक है। तो तीन बैट्समैन ऑकलैंड की तरफ से और एक बॉलर और एक ऑलराउंडर, ये टोटल पांच प्लेयर्स मैंने अभी के लिए लिए हैं। इधर से माइकल रिपॉन, मैक्स चू और जो हैमिश रदरफोर्ड हमें चाहिए उन्हें हम पिक कर लेते हैं। कहाँ हैमिश भैया? ये हैमिश भैया। और ऑलराउंडर सेक्शन से जो इनकी तरफ से हमें चाहिए थे वो हमने ले लिया, माइकल रिपॉन। बॉलिंग इनकी तरफ से जेकब डफी कहाँ है, ये रहे, ठीक है। तो ये नौ प्लेयर्स हैं जो मेरी टीम में सर्टन है, मतलब इन नौ प्लेयर्स की जगह कंफर्म है मेरी टीम में। बाकी के जो दो प्लेयर्स हैं वो टॉस पर डिसाइड होंगे। ऑकलैंड पहले टॉस जीत रही है, ऑकलैंड पहले बॉलिंग कर रही है, तो ज़रूर मैं एक एक्स्ट्रा मीडियम पेसर या फिर मीडियम पेसिंग ऑलराउंडर की तरफ जाऊंगा, वो साइमन कीन हो सकते हैं या फिर दानरू फर्न्स हो सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ हो जाएगी। अब बॉलिंग से वही चीज़ है कि अगर ऑकलैंड पहले बॉल डाल रही है और तो दानरू फर्न्स मेरी टीम में रहेंगे। अगर ओटागो पहले बॉल डाल रही है तो मैं जेकब डफी के साथ मैट बैकॉन या फिर माइकल रे की तरफ जा सकता हूँ, या फिर मैं ये भी कर सकता हूँ कि साइमन कीन को ड्रॉप करके तीन बॉलर्स में ओटागो की तरफ से लूँ, माइकल रे, जेकब डफी और मैट बैकॉन, ठीक है। तो टॉस पर डिसाइड होगा। बाकी नौ प्लेयर्स तो मैंने आपको बता ही दिए। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ, जो जो हॉट चॉइसेस है उसमें माइकल रिपॉन आपके पास सबसे ऊपर है, मार्टिन गप्टिल आपके पास है, ठीक है। मैं थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क लेना पसंद करूँगा इस मैच में। जो मेरे कैप्टन हैं वो रहेंगे जॉर्ज वर्कर और जो मेरे वाइस कैप्टन हैं वो रहेंगे माइकल रिपन, ठीक है। सेफ चॉइसेस आपको पता ही है कि आप माइकल रिपन को कैप्टनसी दे दो, वाइस कैप्टनसी आप यहाँ से जो है मार्टिन गप्टिल को दे सकते हो, मार्क चैपमैन को दे सकते हो। लेकिन वर्कर का बैटिंग स्टाइल मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और अच्छी तगड़ी बैटिंग करते हैं, सॉलिड बैटिंग करते हैं, तो वर्कर भी हो सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान रखना कि बॉलर्स को सीवीसी नहीं करना है जैसा हमने लास्ट मैच में किया था, क्योंकि वहाँ पे बॉलर्स के लिए हेल्प थी, वो ग्राउंड्स जो ग्राउंड है वो बॉलर को हेल्प कर रहा था, वेदर बॉलर को हेल्प कर रहा था। यहाँ पे एकदम सनी डे है और ग्राउंड भी छोटा है, हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, तो बॉलर्स को सीवीसी करने का मतलब है नहीं। और हाँ, चार बॉलर के साथ भी वैसे तो जाने का तो बनता नहीं है, लेकिन क्योंकि इसमें एक जो यहाँ पे माइकल रे है तो वो स्पेशलिस्ट है, अगर ओटागो पहले बॉलिंग करती है तो ये हमें डेथ में विकेट लेके दे सकते हैं, इस वजह से मैं जा रहा हूँ। वरना अगर ऑकलैंड पहले बॉलिंग कर रही होती तो मैं एक एक्स्ट्रा बैटर उल्टा ओटागो की तरफ से ही लेता, जो वो जॉश फिनी या फिर डीन फॉक्सक्रॉफ्ट, दोनों में से कोई भी हो सकता है, ठीक। अब वर्कर या फिर गप्टिल मेरे पास चॉइसेस थी जो मेरे दिमाग में थी कैप्टनसी के लिए। मैंने वर्कर क्यों चूज़ किया, क्योंकि गप्टिल की किस्मत अभी थोड़ी सी ख़राब चल रही है और फॉर्म भी थोड़ा सा ख़राब चल रहा है गप्टिल का, इस वजह से मैं वर्कर की तरफ अभी के लिए गया हूँ। चैपमैन भी बहुत अच्छी चॉइस है, अच्छी बैटिंग वो कर लेते हैं, ठीक है। तो ये है मेरी स्मॉल लीग की टीम। बाकी जो भी फाइनल टीम रहेगी आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, तो टेलीग्राम पे आना मत भूलना। मैं मिलता हूँ फाइनल टीम्स लेके, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.